नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। जैसा कि आप जानते हैं कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से B.Ed Vs BTC को लेकर ऑर्डर जारी कर दिया गया है। ऑर्डर जारी हो जाने के बाद से बहुत सारे छात्रों के मन में सवाल हैं B.Ed Vs BTC को लेकर, और मैं आपको जो भी जानकारी दूंगा वो पूरे तरीके से ऑथेंटिक और रियल होगी, जिससे कि आप आगामी रणनीतियों के लिए सही चीज़ों को चुन सकें। और B.Ed Vs BTC मामले को लेकर एक टेलीग्राम चैनल भी बनाया गया है जो कि आप सभी के लिए ग्रुप है, आप उसमें भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक आपको कमेंट बॉक्स और वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। लेकिन सवाल यह है कि B.Ed Vs BTC मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से जारी किए गए ऑर्डर को लेकर बहुत सारी कंफ्यूजन देखने के लिए मिल रही है, जो कि सही जानकारी छात्रों तक नहीं पहुंच पा रही है। और उसमें कहीं ना कहीं आप लोग भी सपोर्ट नहीं कर रहे हैं, क्योंकि आप लोग उन लोगों तक इस वीडियो को नहीं शेयर कर रहे हैं। अगर आप शेयर करेंगे तो उनको सही और सटीक जानकारी मिलेगी, क्योंकि जब आप जानते हैं B.Ed Vs BTC मामले को लेकर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई चल रही थी, तो वहां पे भी B.Ed वाले छात्रों के साथ धोखा किया गया था। कैसे मैं समझा देता हूं। असल में मामला यह था कि जब जब B.Ed वाले अभ्यर्थी इस बात को लेकर एक्टिव होते थे कि कुछ अनहोनी ना हो जाए, तो उनको ये कह दिया जाता था कि सरकार आपके पक्ष में है, आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ सकती। और इसी अंधविश्वास के रूप में B.Ed और बीटीसी करने वाले अभ्यर्थियों के लिए एक नुकसान हुआ, जहां पे B.Ed वाले छात्रों को प्राथमिक शिक्षक भर्ती से सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया ने बाहर कर दिया। अब सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर आ जाने के बाद से ये भी बहस छिड़ने लगी है कि B.Ed Vs BTC को लेकर जो मामला जारी किया गया है वो सिर्फ राजस्थान के लिए है, UP के लिए नहीं। अगर आपके मन में भी ये सवाल है तो इसको पूरे तरीके से मैं क्लियर कर दूंगा। बस वीडियो को पूरा देखें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। और एक और बात, B.Ed Vs BTC को लेकर बहुत सारी कंफ्यूजन आपके मन में हो सकती है। इसको लेकर मैंने पहले से कई वीडियोस अपलोड कर दिए हैं, जिसमें आप सभी के सभी सवालों के जवाब दिए हैं कि B.Ed वाले छात्रों के पास अभी कौन-कौन से रास्ते मौजूद हैं, किस तरीके से वो प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर अपने लिए अभी भी रास्ते खोल सकते हैं। इन वीडियोस को आप लोग देख लीजिएगा, जिसमें आपके लिए बहुत सारी जानकारी दे दी गई है। मुद्दे पर आते हैं। मुद्दा यह है कि B.Ed Vs BTC को लेकर सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से दिया गया ऑर्डर क्या उत्तर प्रदेश के अंदर वैलिड है कि नहीं, क्योंकि उत्तर प्रदेश में भी उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती देखने के लिए मिली थी। बिहार के अंदर भी शिक्षक भर्ती निकाली गई है। बहुत सारे छात्र पूछें कि परीक्षा देने जाएं या ना जाएं, क्योंकि B.Ed तो बाहर हो चुका है। वहीं दूसरी तरफ केवीएस के रिजल्ट को लेकर भी छात्रों के मन में सवाल है। क्यों सवाल है? क्योंकि केवीएस का रिजल्ट अब जारी नहीं होगा B.Ed वाले अभ्यर्थियों का, क्योंकि उनके परिणाम पर रोक लगा दी गई है। तो असल में मामला यह है कि सुप्रीम कोर्ट के ऑर्डर को आपको समझने की आवश्यकता है। अगर आपने समझ लिया तो आपके सभी सवालों के जवाब मिल जाएंगे। देखो, जब B.Ed और बीटीसी को लेकर सुनवाई चल रही थी ना, तो उस समय पर जजेस के माध्यम से एक नोटिस जारी किया गया था सभी राज्यों को, जिसके अंदर यह कहा गया था कि B.Ed और बीटीसी को लेकर कोई भी भर्ती संस्थान, कोई भी प्राइवेट संस्थान या कोई भी भर्ती आयोग या कोई भी राज्य सरकार अगर वो इस मुद्दे पर अपना पक्ष रखना चाहते हैं तो वो रख सकते हैं।
सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के माध्यम से उसी नोटिफिकेशन के अंदर यह भी बताया गया था कि हम बीएड और बीएड बनाम बीटीसी मामले को लेकर सुनवाई करने जा रहे हैं, क्योंकि कल को अगर सुप्रीम कोर्ट ऑर्डर दे देती है और कोई भर्ती संस्थान ये कहती है कि हमें इस मुद्दे पर दोबारा से सुनवाई करानी है, तो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से ये कहा जाएगा कि भाई ऐसा नहीं हो सकता है क्योंकि हमने इस मामले पर पहले से सुनवाई कर ली है, तो सुप्रीम कोर्ट इस मामले पर सुनवाई नहीं करेगी। ये दोनों बातें अलग-अलग हैं। पहली बात यह है कि रिव्यू पिटीशन पूरे तरीके से अलग है। अगर आप चाहें तो बीएड वाले अभ्यर्थी इसमें रिव्यू पिटीशन दाखिल करके सुप्रीम कोर्ट में अपने मुद्दे को दोबारा से विचार करवा सकते हैं, पहला रास्ता। लेकिन जो दूसरी बात मैं आपको बता रहा हूं कि सुप्रीम कोर्ट के माध्यम से सभी राज्यों को नोटिस भेजते हुए पहले ही बता दिया गया था कि अगर कोई भी भर्ती संस्थान, कोई भी सरकार, कोई भी थर्ड पर्सन अपनी बहस रखना चाहता है बीएड बीटीसी में तो रख सकता है, बाद में उसको मौका नहीं दिया जाएगा। और अब क्या हुआ कि जब से सुप्रीम कोर्ट का ऑर्डर जारी हुआ है तभी से सोशल मीडिया पर यह बहस छिड़ी हुई है कि बीएड और बीटीसी को लेकर जारी किया गया ऑर्डर बीएड वाले अभ्यर्थियों के लिए नहीं है या फिर उत्तर प्रदेश के अंदर वैलिड नहीं होगा। तो आपके मन में अगर ये सवाल है और आपके मन में भ्रम है तो आप इस भ्रम को निकाल दीजिए, क्योंकि ये बीएड वाले छात्रों के साथ एक, एक तरीके का धोखा है कि आप लोग संगठित ना होकर अपनी मांग ना उठा सकें, क्योंकि आपके साथ गलत हुआ है, आप प्रताड़ित हुए हैं, आपका हित प्रभावित हुआ है, तो आपका हक बनता है कि आप लोग एकजुट होकर इस मुद्दे के लिए केंद्र सरकार, एनसीटीई, एमएचआरडी के ऊपर दबाव बनाएं और रिव्यू पिटीशन फाइल कर पाएँ, जो कि सबसे पहला मुद्दा होना चाहिए। ठीक है, अगर आप मुद्दों से भटकते रहेंगे तो नुकसान आपको ही होगा, क्योंकि आप जानते हैं कि बीएड और बीटीसी को लेकर सुप्रीम कोर्ट से आगे आप कहीं नहीं जा सकते। या तो सुप्रीम कोर्ट में रिव्यू पिटीशन फाइल हो या फिर केंद्र सरकार, एमएचआरडी मिलकर इस मुद्दे पर एक नया नियम बनाकर बीएड वाले छात्रों को फिर से प्राइमरी शिक्षक भर्ती के अंदर वैलिड कर दें। यही दो रास्ते हो सकते हैं। तो अगर आपके मन में ये सवाल है कि बीएड और बीटीसी का जो ऑर्डर जारी किया गया है वो सिर्फ राजस्थान के लिए, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि राजस्थान के माध्यम से जब बीएड वाले छात्रों को प्राइमरी से बाहर किया गया था, एनसीटीई के नोटिफिकेशन को रद्द कर दिया गया था, तो इसके आधार पर सभी वो भर्तियां जो निकाली गई थी किसी भी राज्य के अंदर, चाहे वो एमपी की भर्ती हो, उत्तर प्रदेश की उनहत्तर हज़ार शिक्षक भर्ती हो, या फिर इसके अलावा केंद्रीय विद्यालय के माध्यम से निकाली गई केवीएस पीआरटी की वैकेंसी हो, या बिहार के माध्यम से निकाली गई अस्सी हज़ार पदों पर वैकेंसी, ये सभी वैकेंसी इसी से प्रभावित हैं। और आने वाले समय के अंदर आप इन वैकेंसियों के अंदर पूरे तरीके से बाहर माने जाएंगे अगर आप लोग एकजुट होकर अपनी मांगें नहीं रखते हैं केंद्र सरकार, एनसीटीई और एमएचआरडी के सामने। तो क्योंकि अब समय आ चुका है कि आप लोग भी अपनी मांगों को रखने के लिए सरकार पर दबाव बनाएं। चुनाव का समय है, अगर आप सफलता पा जाते हैं तो इससे अच्छी बात नहीं होगी। तो ऐसे अभ्यर्थी जिनके मन में सवाल है कि B.Ed और BTC को लेकर अब आगे क्या हो सकता है, वो बात को समझें कि B.Ed वाले अभ्यर्थी अगर अभी भी चाहें तो उनको भी प्राइमरी शिक्षक भर्ती में मौका मिल सकता है। कैसे? पहला मुद्दा है रिव्यू पिटीशन फाइल करवा के। दूसरा मुद्दा है कि उसके बाद में MHRD, NCTE और केंद्र सरकार मिलकर जहां पर NCTE से गलतियां हुई हैं उनका सुधार करें और एक बार फिर से संशोधन करते हुए नई नियमावली बनाते हुए एक नया संशोधन के माध्यम से नया नोटिफिकेशन जारी करके B.Ed को प्राइमरी शिक्षक भर्ती में वैलिड कर दिया जाए। इससे क्या होगा कि B.Ed वाले छात्रों को दोबारा से प्राइमरी शिक्षक भर्ती में बैठने का मौका मिल जाएगा। तो इस बात का ध्यान अवश्य रखें और इन बातों में ना पड़ें कि B.Ed वाले अभ्यर्थी जो उत्तर प्रदेश के हैं वो बाहर नहीं होंगे, क्योंकि SUPREME COURT के माध्यम से जो ऑर्डर दिया गया है वो पूरे देश के लिए है, ना कि राजस्थान के लिए। मैंने आप सभी को शुरुआत में बताया था एक टेलीग्राम चैनल, उसमें अगर आप जुड़ेंगे सेव B.Ed प्राथमिक को लेकर है, उसमें अगर आप जुड़ते हैं तो हज़ारों अभ्यर्थी आप जैसे वहाँ मौजूद हैं, जिससे कि आगे की रणनीति आप सभी को बताने और समझाने में आसानी होगी। कुछ छोटी-छोटी बातें होती हैं जिनके लिए वीडियो बनाना आसान नहीं हो पाता है, क्योंकि बहुत सारे अभ्यर्थी मुझसे कमेंट करके पूछ रहे थे कि सर आप एक बार क्लियर कर दीजिए कि SUPREME COURT OF INDIA का जो ऑर्डर है वो उत्तर प्रदेश में भी है या सिर्फ राजस्थान के लिए। मैंने बिल्कुल क्लियर कर दिया है। अब आपका समय है एक्शन लेने का। आप लोग इस वीडियो को और भी छात्रों तक शेयर कर दें। ऑथेंटिक जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लें। Thank you for watching this video.